दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। आज मैं आपके साथ एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाला हूं जिस टॉपिक के विषय में जानना बहुत जरूरी है। हम लोगों के पास जो भी शेयर trading करते हैं, किसी भी broker के पास करते हैं, तो हम लोग क्या किसी broker हाउस के पास जो भी trading करते हैं तो हमारा जो कैपिटल जमा होता है क्या वो पूरी तरह सेफ है? क्या कोई broker हाउस भाग नहीं सकता है? कोई broker हाउस का बैंकरप्ट नहीं हो सकता है? हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो आपका कैपिटल कैसे सेव रह सकता है? क्या आपको पता है कि हमारे जो इंडिया में जो डिपॉजिटरी अकाउंट है, जो हमारे स्टॉक को demat account में डिपॉजिट करके उसको सेव करके रखता है, जैसे cdsl, nsdl, ये कितना हद तक हमारे किसी भी स्टॉक या किसी भी सिक्योरिटी को सेव रख सकता है? ये और जो हमारे अकाउंट में, जो हमारे broker के अकाउंट में हमारे पैसे ऐसे ही पड़े रहते हैं, जब हम intraday trading करते हैं, किसी भी ऑप्शन में trading करते हैं, स्टॉक में trading करते हैं, बहुत सारे ऐसे पैसे ओपन हम लोग को एक broker हाउस में जमा रहता है, तो वो broker हाउस का पैसा क्या सेव है या सेव नहीं है, तो फिर क्यों? तो चलिए इस बात को हम लोग डिटेल्स में समझते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर।
दोस्तों आगे आप लोग कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहां मैं आप लोग को आज बताने वाला हूं कि हमारा जो broker है, हमारा कोई भी broker हो, चाहे वो एंजल वन है, Zerodha है, Upstox है या कोई भी broker है, अगर वो फेल हो जाता है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें क्या कुछ करना चाहिए, तो हमें वो जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारा broker हाउस अगर फेल होता है तो हमें क्या करना पड़ेगा। देखिए, broker हाउस तो फेल नॉर्मली होता नहीं है, एनी how अगर हो भी जाता है, हो भी जाता है, हो ही सकता है, ऐसा कुछ नहीं है कि हो नहीं सकता है, दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है कि हो नहीं सकता है, नथिंग इज इम्पॉसिबल, हो ही सकता है। तो हमें क्या करना चाहिए? ऐसा बहुत कम केसेस हुए हैं कि हमें broker हाउस फेल होते दिखा है। तो ये आपको देखिए, यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि सिक्योरिटीज़ का जो भी रिस्क होता है वो हमें कौन देता है? स्टॉक broker डिफ़ॉल्ट होने से हमारा एनएसई उसको देखता है। एनएसई में भी क्या है, एक डिपॉजिटरी सिस्टम है जिसको हम लोग बोलते हैं आप लोग को cdsl, जिसको बोलते हैं central depository service limited, cdsl बोलते हैं, central depository service limited, cdsl है, ठीक है। ये हम लोग के शेयर को अपने पूल अकाउंट में रखता है, जहां पर हमारा शेयर पूरी तरह सेफ है। और दूसरा होता है nsdl, national securities depository, देखिए यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड, ये भी एक संस्था है जिसको हम लोग cdsl बोलते हैं। यानी हम लोग क्या देखा, cdsl, दो दो हम लोग को cdsl और है nsdl, राइट, cdsl और nsdl, ये दो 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 ऐसा डिपॉजिटरी सिस्टम है जो हमारे सभी शेयर को किसी भी तरह के डिपॉजिट सिस्टम है जहाँ सभी शेयर को हम लोग को वहाँ पर डिपॉजिट रखता है, हमारा शेयर पूरी तरह सेफ है। अगर broker हाउस भाग जाता है तो भी, अगर broker हाउस फेल हो जाता है तो भी। तो इतना ही तक नहीं है, कई बार क्या होता है हम लोग स्टॉक में trading करते हैं, स्टॉक में कुछ बाई किए, कुछ सेल किए, कुछ इंट्राडे भी करते रहते हैं, राइट, इंट्राडे भी करते रहते हैं। तो क्या होता है उस कंडीशन में हम लोग इंट्राडे करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे शेयर के अकाउंट में ऐसे ही पैसे पड़े रहते हैं, क्या सभी पैसे को यूटिलाइज करते हैं? नहीं करते हैं। तो ये जो नहीं यूटिलाइज करते, जो पैसे हम लोग अनयूटिलाइज पैसा होता है, उस अनयूटिलाइज पैसे को हम लोग कैसे सेव कर सकते हैं? मान लिया कि जो nsdl या cdsl के पास है, जो cdsl या जैसे मान लीजिए जो cdsl cdsl या फिर nsdl के पास है, वो तो चलो ठीक है, सेफ है, राइट। ध्यान समझिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। जो cdsl या फिर cdsl या फिर nsdl के पास है वो तो सेफ है, कोई इशू नहीं है। बट ये क्या सेफ है, ये हमारे demat account में, हमारा जो demat account में, demat account में जो पैसा रहता है वो सिर्फ सेफ है। Demat account में जो हमारा स्टॉक रहता है वो सिर्फ सेफ रहता है। Demat account में अगर आप किसी भी शेयर को बाई या सेल करते हैं, बाई करते हैं, तो वो कहाँ चला जाता है, cdsl के पास चला जाता है। तो ये जो cdsl nsdl के पास आपके जाके डिपॉजिट अकाउंट में जो आपका शेयर जमा होता है वो तो पूरी तरह सेफ है। अगर आपके स्टॉक broker फेल हो जाता है, सपोज आपका Zerodha में अकाउंट है, सपोज आपको Zerodha में अकाउंट है, अगर फेल हो जाता है तो वहाँ से आप स्किप करके वहाँ से आप Upstox में जा सकते हैं या फिर आपको एंजल में जा सकते हैं। तो कहने का मतलब कि आप किसी में जा सकते हो, इशू वहाँ नहीं है। इशू ये होता है कि चलिए आपके पास तो डीमैट में अकाउंट डी demat account में था, nsdl cdsl के पास सेव था आपका, तो वो तो चला गया। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपका फंड, आपका फंड आपके ओपन अकाउंट में ही पड़ा रहता है। जैसे बहुत लोगों के पास देखिए 10 लाख 20 लाख बहुत सारा पड़ा रहता है, जैसे करोड़ों में भी पड़ा रहता है। जैसे आप मेरे अकाउंट में देख लीजिए, मैं option trading करता हूँ, मैं ऑप्शन की trading करता हूँ। एक वीडियो मैंने बना भी रखा है, आप लोग जाके देख लीजिएगा। वो जो मैंने वीडियो बनाया बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप जाके देख लीजिएगा कैसे मैं अपने प्लेज करके अपने सारे पैसे रखता हूँ। लगभग मेरे पास आप देख पाएंगे more than, more than sixty two lakhs मैंने उसमें सेव करके रखा है। तो 62 लैक्स या 58, मैं तो बहुत कम रखा हूँ, 62 लैक्स रखा हूँ, बहुत तो करोड़ों का करोड़ है, 62 करोड़ भी हो सकते हैं, उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग क्या करते हैं, अपने पैसे को सेव कैसे रखते हैं। मान लीजिए कोई broker हाउस भाग जाएगा तो क्या करेंगे, इन पैसों को सेव रखने का क्या तरीका हो सकता है। तो इसी तरीके के विषय में हम लोग बात करने वाले हैं। बहुत ही ज़रूरी है वीडियो, प्लीज़ स्किप मत करिएगा। मैं आपको इसको बताऊंगा डिटेल्स में कि आप सारे पैसे को अगर broker हाउस भाग भी जाता है तो कैसे उसको बचा सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको एक काम करना होगा। सिंपली आपको क्या करना होगा कि जो भी आपके पास अकाउंट में शेयर्स हैं जो है वो तो सेफ है, नो इशू। cdsl या मैं फिर से लिख दूँ, cdsl या फिर cdsl या फिर nsdl के पास आपका सेफ है। लेकिन जो आपके पास अकाउंट में नहीं है, नॉर्मली आपके broker हाउस के पास है, नॉर्मली broker हाउस के पास broker जो broker अकाउंट में आपको पैसा पड़ा हुआ है, उस पैसे का क्या होगा, उस पैसे का क्या होगा, उस पैसे का क्या होगा, उस पैसे का क्या होगा। तो उस पैसे को बचाने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका है कि आपको कुछ ऐसे, कुछ ऐसे स्कीम के तहत आपको रखना पड़ेगा जहां पर सारा का सारा पैसा किसी cdsl या nsdl में जाके आपके demat account में जाके जमा हो जाए। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एक प्लेजिंग सिस्टम में जाना होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, प्लेजिंग में जाना होगा। प्लेजिंग क्या होता है आपको मैं वीडियो में बता चुका हूँ, उसको वीडियो को जाके वापस देखिए। आपको प्लेजिंग क्या होता है, प्लेज सिस्टम में जाना होगा। प्लेज क्या होता है, आप अपने Demat account में किसी शेयर को बाई कर लीजिए। मान लीजिए आप option trader हैं, सपोज आप option trader हैं तो क्या करेंगे, option trader को क्या करना पड़ेगा कि आप कुछ ऐसे जैसे लिक्विड बीज हो गया, डेट फंड हो गया, सिक्योरिटीज हो गया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो गया। जो मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी से मैं अक्सर बताया करता हूँ, इसमें क्या है कि आपको सिक्योर पैसा मिलता है, मार्केट ऊपर जाए मार्केट नीचे जाए आपको कोई टेंशन नहीं, आपको पैसा मिलता रहेगा। या फिर जैसे मान लें कि कोई, अम, जैसे गोल्ड, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड कर सकता है, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड हो सकता है, ये भी आपको अच्छा है। लगभग ढाई परसेंट आपको पर ईयर इंटरेस्ट मिलेगा। उसके बाद अभी अगर गोल्ड का प्राइस ऊपर जाता है तो आपको उसका भी, अ, प्राइसिंग मिलेगा, जो लॉन्ग टर्म में आपका उसमें गेन होगा वो भी आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से तीन चार तरीके हैं जहां आप अपने पूरे पैसे को सेव कर सकते हैं। तो उसी विषय में आपको डिटेल्स में ये बताने वाला हूँ कि आप सबसे पहले क्या कर लीजिए, अपने broker हाउस में, अपने broker हाउस में कोई भी चीज़, जैसे जी सेक को बाई कर लीजिए, जैसे जी सेक को बाई कर लीजिए, ठीक है, जैसे जी सेक को बाई कर लीजिए या एस जी बी को बाई कर लीजिए, बहुत अच्छा है। या फिर अगर आपको नहीं, अगर आपको ये नहीं पसंद है तो आप किसी म्यूचुअल फंड को बाई कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को बाई करके आपका demat account में चला जाएगा, राइट, demat account में चला जाएगा, वहाँ से पूरी तरह सेफ हो जाएगा, आपका सारा पैसा यहाँ पर लग गया। अब क्या करें, आप इन सारे को प्लेस्ड कर दे। क्या करें, प्लेस्ड कर दे। प्लेस्ड कर देने से क्या होगा, इसमें आपको मार्जिन मिल जाएगा, राइट। क्या मिलेगा, मार्जिन मिलेगा। एक हेयर कट काट के, सपोज करो कि टेन परसेंट का हेयर कट होता है, टेन परसेंट का हेयर कट कट के आपको इस पर एक मार्जिन मिलेगा। इस मार्जिन में आप ऑप्शन में बाइंग, ऑप्शन में सेलिंग कर सकते हैं, ऑप्शन की सेलिंग कर लीजिए, फ्यूचर में सेलिंग कर सकते हैं, आप करेंसी कर सकते हैं, आप एम सी एक्स कर सकते हैं, ये कहीं भी आप काम कर सकते हैं। जैसे मैंने कल के वीडियो में बताया भी है कि कैसे मैं उसमें हेज करके अपने पैसे को बढ़ाता हूँ। ये सब करने के बाद क्या होगा कि आपका पैसा तो जो आपने बाई किया है, चाहे वो, अ, गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो या फिर एस जी बी हो, उसमें आपको प्रॉपर इंटरेस्ट मिल ही रहा है। उसके अलावा आप ऑप्शन के trading में करते हो वो भी आपको सेफ रह गया। एनी how अगर ऐसा कुछ होता है कि broker फेल हो जाता है तो आपके सारे पैसे सिक्योर रहते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आपको सेव करके चलना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको बता दूं, कोई बंदा ये बोलेगा कि ठीक है मैं तो ये सब नहीं करता हूँ, मैं तो स्टॉक को बाई करके अपने ये में रखता हूँ, तो फिर क्या होगा, जो स्टॉक बाई के सो तो ठीक है वो चला गया आपको, um, N S D L C D S L के अकाउंट में, लेकिन जो स्टॉक बाइक नहीं किया आपके पास broker हाउस पर ओपन पैसा है, उसकी भी गारंटी कुछ, कुछ हद तक एन एस सी लेने के लिए कोशिश किया है। जैसे उसने एक इन इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड बना रखा है, I P F. इसमें क्या होता है ना, आपको सिर्फ पच्चीस लाख, सिर्फ पच्चीस लाख, सिर्फ पच्चीस लाख तक ही आपको सेव होगा। मान लिया आपके पास पच्चीस लाख रुपया से ज़्यादा पैसा है, पचास लाख है, एक करोड़ है, दो करोड़ है, दस करोड़ है, और भी उससे भी अधिक है, जो कि आपने अपने broker हाउस के पास यूं ही छोड़ रखा है, उसमें इंटरडे करते हैं ना, बहुत से ऐसे लोग हैं, मैं खुद करता हूँ, आप देख लीजिए। तो क्या मैं बिलीव कर सकता? नहीं, मैं किसी पर बिलीव नहीं कर सकता। मैं उसको जी सेक में, मैंने जी सेक बाई करके रख लिया है, वहाँ आराम से मैं लगभग एट पॉइंट सिक्स परसेंट या फिर उससे भी थोड़ा कम seven point three eight percent ईयरली इंटरेस्ट अर्न करता हूँ। और उसके बाद क्या करता हूँ मैं, उसमें जो भी प्लेज करके टेन परसेंट के प्लेज करने के बाद टेन परसेंट हेयर करके बाद करने के बाद मैं नाइन्टी परसेंट जो मेरे को पैसा मिलता है उन सब पैसे से मैं क्या करता हूँ, ऑप्शन की सेलिंग कर लेता हूँ। थोड़े बहुत पैसे दो चार दस पचास हज़ार रुपये रखता हूँ जिससे मैं ऑप्शन की बाइंग करता हूँ, बाकी से मैं सेल करके आराम से पैसे कमाता हूँ। इस तरीके से आप किसी भी broker के धोखाधड़ी से बच सकते हैं और आप अपने कैपिटल को बचाकर एक बढ़िया से बढ़िया प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर भी बन सकते हैं, एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर भी बन सकते हैं और आप अपनी ऑप्शन की जर्नी को या फिर trading की जर्नी को एक बढ़िया से बढ़िया माइलस्टोन तक अचीव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो कृपया करके इस वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक्स एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।